हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अभी ट्रिगोनोमेट्री का क्वेश्चन बैंक सॉल्व करवा रही हूँ। पिछले वीडियो में हम लोग सीखे थे state and prove De Moivre's theorem और उसके उसका जो बी है एक्स के power seven plus one equal to zero, ये दोनों क्वेश्चनों को सॉल्व करना सीखे थे। आई होप आप लोग वो वीडियोज़ देख लिए हुए होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप लोग देख सकते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं, इस चैनल पे क्वेश्चन बैंक का सोल्यूशन आप लोगों को बिहार यूनिवर्सिटी का मिलता है। मैं आप लोगों को थ्योरी ऑफ इक्वेशन के क्वेश्चन बैंक पूरे पाँच साल का करवा चुकी हूँ। अगर आप लोग अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, आप लोगों को टोटल सात वीडियोज मिलेंगे, सात या आठ वीडियोज, जिसमें आप लोगों को पूरा कंप्लीट करवा दिया गया हुआ है थ्योरी ऑफ इक्वेशन। आप लोगों से अगर कोई भी ये पाँच साल में लगभग टोटल हर साल थ्योरी ऑफ इक्वेशन से दो क्वेश्चन आते हैं, मतलब अगर बोलूँ तो चार क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन में दो रहता है, तो टोटल हम लोग पाँच साल में बीस क्वेश्चन के आसपास कर चुके हैं। तो अगर ये इन बीसों क्वेश्चन में से कोई भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आता है या फिर उसके अलावा भी कुछ आता है उसी कंसेप्ट पे, तो आप लोगों को गलत नहीं करना है। ओके, तो आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। इस चैनल पे आप लोगों के फ़ायदे के लिए बहुत सारा कंटेंट डेली अपलोड किया जाता है। ओके, चलिए देखिए एलेवन नंबर क्वेश्चन क्या है, prove that log alpha plus iota beta equal to one by two log alpha square plus beta square plus i tan inverse beta by alpha. तो इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। इसमें करना क्या होता है, अल्फा की जगह पे आर कॉस थीटा और बीटा की जगह पे आर साइन थीटा पुट करना है। ओके, एल एच एस को हम लोग लेके चलेंगे और आर एच एस का प्रूफ कर लेंगे। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, log alpha plus iota beta है, ओके, और हम लोगों को इसके बराबर ये लाना है, तो हम लोग मान लेंगे put alpha equal to r cos theta और beta equal to r sine theta. तो हम लोग अगर मैं आप लोगों को पहले थोड़ा सा समझा देती हूँ, उसके बाद तो बात बाकी बात बाद में होते ही रहेंगे। ओके, तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, अल्फा इक्वल टू ले लेंगे आर कॉस थीटा, फाइन, और बीटा इक्वल टू क्या ले लेंगे, बीटा इक्वल टू ले लेंगे आर साइन थीटा। ओके, और इसको इक्वेशन वन मान लीजिए, इसको इक्वेशन टू मान लीजिए, दोनों को अगर डिवाइड करते हैं, ओके, हम लोग अगर आर मतलब कि टू बाई वन करते हैं तो r sine theta divided by r cos theta और आर साइन थीटा है बीटा और ये है अल्फा, तो ये दोनों आपस में कट जाएगा और tan by sine by cos tan theta होता है, fine, sine theta by cos theta tan theta equal to beta by alpha, तो यहाँ से थीटा क्या आ जाएगा, थीटा आ जाएगा आप लोगों का tan inverse beta by alpha. Okay, theta का वैल्यू आप लोग निकाल लिए, यहाँ से आप लोगों का थीटा का वैल्यू आ गया। उसके बाद आप लोग क्या करेंगे, इन दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर दीजिएगा तो आप लोग का आर का वैल्यू आ जाएगा। आर का वैल्यू कैसे आएगा, देखिए इसको वन का स्क्वायर कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, alpha square R square cos square theta, fine. और यहाँ से क्या आ जाएगा, beta square R square sine square theta, दोनों को स्क्वायर करके अब ऐड कर देंगे तो यहाँ से हम लोग का आ जाएगा alpha square plus beta square और यहाँ से R square cos square plus sine cos square theta plus sine square theta one होता है। तो यहाँ से हम लोगों का आर स्क्वायर जो है alpha square plus beta square है, तो आर के जगह पे हम लोगों का यहाँ पे आ जाएगा under root alpha square plus beta square. चलिए थीटा, थीटा का value tan inverse beta by alpha और आर का value root under alpha square plus beta square. अगर यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया है तो हम लोग आगे बढ़ेंगे, कम से कम इतना तो आप लोगों को समझ में आना ही चाहिए। इस क्वेश्चन में हम लोगों को निकालना क्या था, निकालना था लॉग ऑफ, निकालना था हम लोगों को log of alpha plus iota beta, तो हम लोग अल्फा और बीटा के जगह पे पुट कर लिए। अब चलिए देखिए कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। फाइन, हम लोग का यहाँ ये हम लोग को प्रूफ करना था, अल्फा ये मान लिए, बीटा ये मान लिए और क्या करेंगे स्क्वायर करके ऐड कर देंगे तो यहाँ से हम लोग का आर का वैल्यू आ जाएगा और दोनों को इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे तो हम लोग का यहाँ से tan theta by beta by alpha है तो थीटा हो जाएगा tan inverse beta by alpha. चलिए यहाँ हम लोग का क्या है alpha plus iota beta, alpha क्या माने हम लोग, अल्फा जो है आर कॉस थीटा है और बीटा क्या माने हैं हम लोग आर साइन थीटा और आई ऑलरेडी पहले से है तो आई आर साइन थीटा। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे आर को कॉमन ले लेंगे, तो आर को कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा हम लोग को cos theta plus i sine theta, i sine theta और cos theta plus i sine theta जो यूलर्स थ्योरम होता है उससे हम लोग का क्या होता है e to the power i theta होता है। फाइन, तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं log of alpha plus iota beta का वैल्यू निकालना था तो log of alpha plus iota beta के जगह पे क्या लिखेंगे आर ई के पावर आई थीटा, तो लॉग ऑफ आर ई के पावर आई थीटा, तो हम लोग कौन सा प्रॉपर्टीज लगाएंगे, यहाँ पे हम लोग प्रॉपर्टीज लगाएंगे लॉग ऑफ ए बी जो होता है वो इक्वल होता है किसके इक्वल होता है, देखिए log of A B equal होता है log of A plus log of B के इक्वल होता है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा ये है ए और ये है बी, तो log of R plus log of E के पावर आई थीटा। ओके, तो यहाँ से हम लोग का लॉग ऑफ आर है और लॉग ई के पावर आई थीटा है। तो देखिए मैं आप लोग को एक लॉग का प्रॉपर्टी बताती हूँ। लॉग अगर कुछ बेस नहीं है तो इसका मतलब ई है बेस। ओके, अगर बेस नहीं दिया हुआ है तो आप लोग का उसका मतलब मानना है बेस ई है, तो लॉग ई और बेस भी ई रहता है तो इसका वैल्यू हम लोग का वन होता है। तो ये हम लोगों का वन है और यहाँ पे क्या बचा आई थीटा बचा। ओके, और ये आई थीटा इधर मतलब कि लॉग के पावर में जो रहता है वो इधर आके मल्टीप्लाई हो जाता है। जैसे मैं आप लोगों को लॉग का प्रॉपर्टी बताती हूँ, लॉग ऑफ ए के पावर बी है ना, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं बी ऑफ लॉग ए। तो इसी तरीके से I theta log of E E लिखेंगे और लॉग ई जो है वो उसका वैल्यू वन होता है हम लोगों का। ओके, तो हम लोग का यहाँ से क्या आया log of R plus I theta आया। आर का वैल्यू हम लोग पहले ही निकाल चुके थे, क्या आया था under root alpha square plus beta square, और थीटा का वैल्यू भी हम लोग पहले ही निकाल चुके हैं, क्या tan inverse beta by alpha आया है। तो हम लोग यहाँ से क्या लिख सकते हैं लॉग ऑफ Alpha square plus beta square और ये रूट अंडर है तो मतलब रूट अंडर का कहने का क्या मतलब होता है, वन बाई टू। ओके, इसका पावर हम लोग वन बाई टू होगा और I tan inverse beta by alpha होगा। और ये वन बाई टू लॉग का प्रॉपर्टीज क्या कहता है, इधर आके मल्टीप्लाई हो जाता है तो ओके, तो वहाँ यहाँ से क्या हो जाएगा, one by two log of alpha square plus beta square plus I tan inverse beta by alpha. हम लोगों को यही प्रूफ करना था। तो चलिए इस तरीके से हम लोगों का एलेवन का ए नंबर प्रूफ होता है। क्या करना था समझ में आया? मैं थोड़ा सा फास्ट बोल रही हूँ क्योंकि मुझे जल्दी से जल्दी पूरा कंप्लीट करवाना है। मैं आप लोगों को बता दूँ, आप लोगों का फॉर्म भरने का तिथि जल्दी घोषित किया जाएगा। ओके, दो तीन दिन में आ ही जाएगा आप लोगों का, मतलब कि अट्ठाईस मार्च से अनुमानित तिथि है अभी। देखिए आगे क्या होता है, लेकिन जब भी होगा तो जल्दी ही होगा, तो आप लोगों की कम से कम तैयारी अच्छे तरीके से होनी चाहिए। एग्जाम जब होगा आप लोग दे देंगे। ओके, हमेशा अपने आप को तैयार रखना है। चलिए इलेवन का ये देख लिए। अब इलेवन का भी देखना है। इलेवन के भी आप लोगों को समझने में दिक्कत हो सकती है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा तो समझ में आ जाएगा। ओके, इलेवन का भी मैं क्या बोल रहा है, expand sine inverse x plus I y in the form a plus I y. Okay, हम लोगों को इसको लिखना है ए प्लस आई बी के फॉर्म में। तो चलिए कैसे लिखेंगे ये देखते हैं। चलिए हम लोगों को क्या लिखना है, हम लोगों को लिखना है sine inverse x plus I y को लिखना है ए प्लस आई बी के फॉर्म में। तो देखिए sine inverse x plus I y को क्या लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं pi by two minus cos inverse x plus y. ये कैसे लिखे हैं ये मैं आप लोगों को, एक प्रॉपर्टीज है sine inverse theta plus cos inverse theta जो है ये इक्वल होता है, किसके इक्वल होता है, पाई बाई टू के। तो यहीं से हम लोग लिखे हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, sine inverse x plus I y जो है उसको हम लोग लिख सकते हैं pi by two minus cos inverse x plus I y है, और cos inverse x plus I y को हम लोग मान लेंगे theta plus I phi. Okay, हम लोग क्या किए, cos inverse x plus I y को मान लिए थीटा प्लस आई फाई के बराबर है। तो यहाँ से हम लोग का क्या हो जाएगा, cos of theta plus I phi equal हो जाएगा एक्स प्लस आई वाई। ये कैसे लिखे है ये लाइन, हम लोग ये इनवर्स के प्रॉपर्टीज से लिखे हैं। ओके, तो cos inverse x plus I y जो है वो थीटा प्लस आई फाई के बराबर है, तो cos of theta plus I phi बराबर होगा एक्स प्लस आई के। और इसको मान लेंगे हम लोग इक्वेशन वन। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग इसका कंजुगेट लेंगे। कंजुगेट लेने का क्या मतलब होता है, अगर आप लोगों को कोई बोलता है कंजुगेट लेना है तो आप लोगों का जो आई जो प्लस में उसको वो निगेटिव में हो जाता है। तो हम लोग इसका कंजुगेट लेंगे तो क्या हो जाएगा, cos of theta minus I phi equal x minus I y. अब हम लोग क्या करेंगे, ये एक इक्वेशन है और ये दूसरा इक्वेशन है। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को cos theta plus I phi है, तो क्या आप लोग इसकी मदद, मदद से sine theta plus I phi निकाल सकते हैं? हाँ बिल्कुल निकाल सकते हैं, कॉस और साइन में रिलेशन होता है। ओके, देखिए थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए, नहीं तो आगे दिक्कत आ सकती है। ओके, देखिए यहाँ पे हम लोग का क्या होता है, sine square theta plus cos square theta equal to one है। ओके ना, तो हम लोगों का देखिए कॉस स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा यहाँ पे one minus sine square theta, cos square theta ये हो जाएगा one minus sine square theta. तो कॉस थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, root under one minus sine square theta. तो और अगर साइन थीटा का मैं पूछूंगी साइन थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो साइन थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, One minus cos square theta का रूट अंडर। ओके, यहाँ पे आप लोगों को मैं यहाँ बताती हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए यहाँ पे आप लोगों का क्या है, साइन स्क्वायर, ये मैं क्यों समझा रही हूँ आगे पता चलेगा। Sine square theta plus cos square theta equal to one है, तो यहाँ से आप लोगों का क्या आ जाएगा, sine square theta equal to one minus cos square theta, और यहाँ से sine theta equal to root under one minus cos theta. तो हम लोग यहाँ पे क्या cos theta plus i phi का वैल्यू पता है हम लोगों को, cos theta plus i phi का वैल्यू क्या था, एक्स प्लस आई वाई था। तो यहाँ से अगर मैं पूछूंगी आप लोगों से sine of theta plus i phi, तो क्या बताइएगा आप लोग, under root one minus, okay sorry one minus cos square theta होगा। Okay, one minus cos square theta मतलब one minus x plus i y का होल स्क्वायर। तो इसी तरीके से cos theta plus i phi पता है, तो यहाँ से sine theta plus i phi निकाल लेंगे, और cos theta minus i phi पता है तो यहाँ से हम लोग sine theta minus i phi निकाल लेंगे। ओके, यही रिलेशन से ये चारों का वैल्यू, चारों का चारों वैल्यू निकल गया। अब हम लोगों का एम होना है, एम है क्या एम है, थीटा और फाई का वैल्यू निकालना। तो चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, to find the value of theta. अब हम लोगों को थीटा का वैल्यू निकालना है, तो थीटा का वैल्यू कैसे निकालेंगे, कॉस टू थीटा निकालेंगे। ओके, थीटा का वैल्यू हम लोग नहीं निकाल सकते, लेकिन कॉस टू थीटा तो निकाल सकते हैं ना। तो cos two cos two theta को हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस टू थीटा को लिख सकते हैं theta plus i phi plus theta minus i phi. I phi ये प्लस में ये माइनस में कट जाएगा, मतलब ये कॉस थीटा के बराबर ही है। ओके, कॉस टू थीटा के बराबर ही है, तो कॉस टू थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, cos of theta plus i phi plus theta minus i phi. तो ये हम लोगों का क्या है, ये हम लोगों का cos of A plus B के फॉर्मूला पे जाएगा। Okay, cos of A plus B का फॉर्मूला क्या होता है ये आप लोगों को पता होना चाहिए। Cos of A plus B का फॉर्मूला होता है cos A into cos B और minus sine A into sine B. Okay, तो हम लोग यहाँ पे बस फार्मूला लिखे cos theta plus i phi, cos theta minus i phi minus sine theta plus i phi और sine theta minus i phi. Okay, तो हम लोग cos theta plus i y पहले ही निकाल चुके हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। Just wait, cos theta plus i phi x plus i y होगा। नोटिफिकेशन आ गया, स्टोरेज फुल हो चुका है। इस क्वेश्चन के बाद मैं वीडियोज नहीं बना पाऊंगी। Cos theta plus i phi क्या हो जाएगा, एक्स प्लस आई वाई है, तो यहाँ पे cos theta plus i phi जो है, यहाँ पे आप लोग को एक्स प्लस आई वाई है। Okay, x plus i y, cos theta minus i phi भी पता है हम लोग का एक्स माइनस आई वाई है, और वो मैं अभी थोड़ा देर पहले सिखाई थी कॉस थीटा की मदद से साइन थीटा कैसे निकालेंगे, तो root under one minus x plus i y whole square वहाँ से लिखे और इसको भी ऐसे ही किया है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसको एक्सपेंड करेंगे, और एक्सपेंड करने में आप सभी को प्रॉब्लम हुआ होगा, इतना तो सभी को पता होगा, एक्सपेंड करना मेन मेन जरूरी है। ओके, तो मैं चाहूँगी एक्सपेंड आप लोग के सामने करूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए आखिर करना कैसे है। चलिए, हम लोगों का क्या था, कॉस ऑफ टू थीटा जो था, cos of two theta, just wait, इधर हटाते हैं। कॉस ऑफ टू थीटा जो है वो हम लोग का क्या था, एक्स प्लस आई वाई था, ये समझने की कोशिश कीजिएगा। ओके, और एक और ये खुद से ही करना होगा आप लोगों को। और रूट अंडर यहाँ था one minus x plus i y का होल स्क्वायर था, और under root one minus x minus i y का होल स्क्वायर। तो ये तो कोई बच्चा भी कर सकता है। ओके, कैसे कर सकता है कोई बच्चा, a plus b into a minus b है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, a square minus b square. तो हम लोग को यहाँ से क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर। देखिए यहाँ पे x square minus i square y square, i square क्या होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ हम लोगों का टोटल जो आएगा वो आएगा x square plus y square. समझ में आया, a plus b into a minus b को कैसे हम लोग तोड़े हैं, a square minus b square में तोड़े हैं। ओके, तो हम लोग इस टाइप से लिख लेंगे तो हम लोग को यहाँ से आ जाएगा x square plus y square. अब हम लोग का मेन जो खेल है ना वो इसमें खेल है, क्योंकि ये वाला सभी को समझने में एक्सपेंड करने में प्रॉब्लम होता है। तो चलिए देखिए इसी को हम लोग अच्छे तरीके से समझेंगे, क्योंकि मुझे पता है कहाँ आप लोगों को दिक्कत हो सकती है। ओके, क्योंकि मैं भी स्टूडेंट ही हूँ तो मुझे पता है कहाँ से कहाँ पे दिक्कत होता है। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या है, वन माइनस ये है, तो यहाँ वन माइनस है, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो इसको आराम से शांति से तोड़िए। इसको तोड़ने से पहले मैं आप लोगों को एक स्टेप बोलूँगी ताकि आप लोगों को और अच्छे से समझ में आए। ये तो यहाँ तक तो ये तो समझ में आ गया हुआ है। हम लोग क्या करेंगे, देखिए रूट अंडर ए है, रूट अंडर बी है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ना root under a b. Okay, बिल्कुल लिख सकते हैं, तो हम लोग इसको एक साथ लिख लेते हैं, one minus x plus i y का whole square. Okay, one minus x plus i y का होल स्क्वायर, और यहाँ पे क्या है one minus x minus i y का होल स्क्वायर। ओके, इसको तोड़ते हैं, ये तो आप ये तो शांति से टूटा ही हुआ है, इसको हम लोग करते हैं, ये बाद में लिख लेंगे। ओके, इसको पहले आप लोग तोड़ने का सीखिए कैसे तोड़ेंगे। तो चलिए देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, one minus a plus b का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर फिर प्लस बी स्क्वायर, तो प्लस बी स्क्वायर मतलब i square y square. Okay, और आई स्क्वायर माइनस वन होता है तो हम लोग का यहाँ से क्या आ जाएगा माइनस आई वाई स्क्वायर और plus two x i y, यहाँ से क्या आ जाएगा वन माइनस ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा, तो plus i square y square, तो यहाँ से हम लोग का माइनस वाई स्क्वायर आ जाएगा और minus two x i y आ जाएगा। ओके, समझ में आया। अब देखिए क्या करेंगे, ये मत छूट सोचिएगा कि ये छूट गया यहाँ पे लिखे नहीं है, छूटा नहीं है, मैं छोड़ दी हूँ क्योंकि मुझे एक्सपेंड करना आप लोगों को सिखाना है, मेन मकसद जो है वो सिखा रही हूँ। ओके, बाकी तो आप लोग कर ही सकते हैं। तो यहाँ से देखिए क्या लिख सकते हैं, one minus x square plus y square और minus two x i y. Okay, और यहाँ से क्या आ जाएगा one minus x square plus y square और minus minus plus two x i y. Okay, तो हम लोग क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे हम लोग का क्या है, ये है ए और इसको मानेंगे बी, और ये हम लोग का ए और इसको मानेंगे बी, मतलब ए माइनस बी और ए प्लस बी आ गया। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, a square minus b square, तो यहाँ से हम लोग का क्या आ जाएगा, one minus x square plus y square का होल स्क्वायर और minus four minus two x i y का होल स्क्वायर। तो यहाँ से हम लोगों का क्या आ जाएगा, One minus x square plus y square का होल स्क्वायर और यहाँ से टू एक्स आई वाई का स्क्वायर क्या हो जाएगा, four x four x square y square और आई स्क्वायर माइनस वन है, तो हम लोगों का टोटल जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा plus four x square y square. और यहाँ से ऑलरेडी चल रहा था, क्या चल रहा था, x square plus y square minus one. तो ये हम लोग का जो वैल्यू आया है वो किसका वैल्यू आया है, कॉस टू थीटा का ये जो बड़ा सा वैल्यू आया है x square plus y square minus under root one minus x square plus y square का होल स्क्वायर और plus four x square y square. ये हम लोग का जो वैल्यू आया है वो कॉस टू थीटा का वैल्यू आया है। तो टू थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स ऑफ ये पूरा टर्म हो जाएगा, ओके। और थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, one by two of this. तो इस तरीके से हम लोग क्या किए, इस तरीके से हम लोग थीटा का वैल्यू फाइंड कर लिए। अब हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को फाई का वैल्यू फाइंड करना है। और जब थीटा और आई फाई दोनों पता चल जाएगा तो हम लोग जो फॉर्म है उसको लिख देंगे किस टाइप से है, ए प्लस आई बी के फॉर्म में आ चुका है, ओके। तो चलिए देखिए आगे कैसे करते हैं, ओके। तो हम लोग क्या किए, हम लोग यहाँ पे थीटा का वैल्यू फाइंड कर लिए। अब हम लोगों का एम क्या है, अब हम लोगों का एम है फाई का वैल्यू फाइंड करना, ओके। तो फाई का वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, देखिए तो हम लोग कॉस फाई का वैल्यू फाइंड करना होगा तो हम कॉस टू आई फाई का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, जिससे हम लोग निकाल सकते हैं फाई का वैल्यू, ओके। फाई का वैल्यू कैसे निकाल लेंगे, जो हम लोग को कॉस टू आई फाई का वैल्यू पता होगा तो cos two i phi cos inverse this हो जाएगा और यहाँ से आई फाई का value one by two of this हो जाएगा, ओके। तो अब हम लोगों को फाइंड करना है ये फाई का वैल्यू। तो फाइंड का वैल्यू, फाई का वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, देखिए आप लोग यहाँ पे लिखेंगे क्या, cos of two i phi है, तो हम लोग को बस माइनस थीटा वाला वैल्यू नहीं रहना चाहिए, तो theta plus i phi minus theta plus i phi, okay. तो यहाँ पे अगर हम लोग को theta plus i phi minus theta plus i phi है तो ये थीटा से थीटा कट गया और cos of two i phi है, okay, cos of two i phi के बराबर है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए cos of theta plus i phi इसको रहने दीजिए और इसमें से माइनस कॉमन ले लेंगे तो थीटा माइनस आई फाई बच जाएगा। और हम लोग ये कॉस ए माइनस बी के फॉर्मूला पे तोड़ देंगे। Cos of A minus B का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए cos of A minus B का फॉर्मूला होता है cos A into cos B और plus sine A into sine B होता है, ओके। तो हम लोग यहाँ से फॉर्मूला यूज करेंगे और हम लोग निकाल लेंगे, ओके। तो चलिए अब मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ अच्छे तरीके से सोल्यूशन, ओके। सोल्यूशन तो मैं आप लोगों को समझा ही दी हुई हूँ और आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी आप लोग खुद से बनाइएगा, क्योंकि एग्जाम में तो आप लोगों को खुद से ही बनाना होगा, ओके। तो हम लोग इस टाइप से ये सभी बना लेंगे। मैं ये सभी आप लोगों को बता दी हुई हूँ कहाँ पे क्या करना है, कैसे करना है और हम लोग थीटा का वैल्यू किस प्रकार से निकाले हैं, ओके। चलिए उसके बाद हम लोगों को क्या करना था, उसके बाद हम लोगों को हम मैं आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आप लोग अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ओके। फिर हम लोग फाई का वैल्यू निकाले हैं, फाई का वैल्यू कैसे निकालेंगे, वही टू आई फाई और इसको करेंगे cos of A minus B का फॉर्मूला लगाएंगे, cos A into cos B Cos of A minus B है तो यहाँ पे हम लोग का प्लस आ जाएगा। ओके, ये प्लस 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 और यहाँ पे भी प्लस, यहाँ पे भी प्लस। ओके, तो ये हम लोगों का ये फॉर्मूला टूट के आएगा और हम लोगों का यहाँ से फाई का वैल्यू निकाल लेंगे। तो हम लोग क्या किए, हम लोग थीटा का वैल्यू निकाल लिए, फाई का वैल्यू निकाल लिए। अब हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को निकालना था, हम लोगों को जो निकालना है sine inverse x plus I y का वैल्यू। तो हम लोग यहाँ पे पाई बाई टू माइनस यहाँ पे थीटा का वैल्यू जो निकाले है वो थीटा का वैल्यू रख देंगे और फाई का जो वैल्यू निकाले है वो फाई का वैल्यू रख देंगे और इस प्रकार से हम लोगों का ये क्वेश्चन का सोल्यूशन। चलिए, तो हम लोगों का इस तरीके से इलेवन का बी भी कंप्लीट होता है। ओके, तो आज के देखिए टेन का ए भी कंप्लीट है, इलेवन का ए भी कंप्लीट है। अब हम लोग ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, find the sum of sine of an angle in AP और फाइंड द सम ऑफ ये। ओके, तो ये दोनों क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे और मैं आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन है ना उसका जो सबसे ईजी मेथड हो सकता है वही मेथड लेके आती हूँ, क्योंकि मुझे एक क्वेश्चन को बनाने का बहुत सारा मेथड पता है, लेकिन सारे मेथड आप लोगों को बता के कोई फायदा नहीं होने वाला है। ओके, कोई एक मेथड बताती हूँ, आप लोग उसी को बार बार प्रैक्टिस कीजिए जब तक आप लोग बिना देखे आप लोग बना नहीं पाते हैं। और देखिए ये ट्रिगोनोमेट्री चल रहा है तो ये नहीं थ्योरी ऑफ इक्वेशन का जो भी वीडियोज हो चुका है वो पढ़ लिए, उसके बाद तो थ्योरी ऑफ इक्वेशन का अगर आप लोग प्रैक्टिस नहीं करते रहिएगा तो भूल जाइएगा। तो आप लोग अगर आप लोगों का कंप्लीट है फिर भी आप लोग कम से कम थ्योरम को रिवाइज करते रहिएगा, अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा थ्योरम को देखिएगा, खुद से बनाने की कोशिश कीजिएगा, फिर भी आप लोग कहीं ना कहीं फंस रहे हैं फिर आके वीडियो देखिएगा, फिर मतलब कि आप लोगों को किसी भी प्रकार से ये आप लोगों को जल बिना देखे पूरा प्रूफ कर लेना है। ओके, ये सभी क्वेश्चन जो थ्योरी ऑफ इक्वेशन का मैं करवाई हुई हूँ समझाने वाला वो तो आप लोग समझ चुके हैं, लेकिन जो थ्योरम है वो समझ तो चुके हैं, लेकिन फिर भी जब आप खुद से बनाना जाइएगा तो आप लोग आप लोग देखिएगा बना के आप लोग नहीं बना पाइएगा, क्योंकि दो तीन बार थ्योरम को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना होता है तभी वो आप लोगों के मतलब कि क्या बोलते हैं जल्दी जल्दी बन पाएगा। ओके, तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे साइन एंगल का सम और हम लोग ये दोनों क्वेश्चन हम लोग सीखेंगे, फिर हम लोग का 2015 ट्रिगोनोमेट्री कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो तब तक के लिए bye, thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education. अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी होती है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। ओके, मैं आप लोगों को तुरंत रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।